हेलो फ्रेंड्स, और एक नई Video में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग इस Video में जानेंगे Safety Shield के बारे में, यानी कि Dream11 App में Safety Shield फीचर्स है उसमें एक बड़ा बदलाव किया गया है। तो क्या बदलाव किया गया है उसके बारे में जानेंगे, समझेंगे। वैसे आप लोग थंबनेल देख चुके होंगे, इसलिए आप यहाँ पर क्लिक करके आए होंगे कि Dream11 App में एक फीचर्स अवेलेबल है। यदि आपको Dream11 Safety Shield के बारे में पता है तो बहुत अच्छी बात है, और यदि नहीं पता है तो इस Video के अंदर में आप लोगों को पता चल जाएगा, तो Video में बने रहिए। तो आज हम लोग जानने वाले हैं इस Video के अंदर में कि Dream11 में जो Safety Shield फीचर्स है उसमें क्या बदलाव किया गया है, जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है। यदि आप Dream11 App यूज़ करते हो, उसमें टीम बनाते हो, कॉन्टेस्ट ज्वाइन करते हो, खेलते हो, तो आपको इस Video को ध्यान से देखना चाहिए, क्योंकि इस फीचर्स को जो मैं बता रहा हूँ Safety Shield के बारे में, इसे आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस फीचर्स को आप कभी न कभी यूज़ करोगे और आपको करना भी चाहिए। वह इसलिए क्योंकि ऐसा फीचर्स अभी तक कोई सा भी fantasy app में अवेलेबल नहीं है जो कि Dream11 आपको देता है, तो आपको Dream11 का Safety Shield फीचर्स को जरूर यूज़ करना चाहिए। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए चलिए सीधे जानते हैं कि Dream11 का जो Safety Shield फीचर्स है उसमें क्या बदलाव किया गया है उसके बारे में। तो इसके लिए हम लोग को जाना पड़ेगा Dream11 App के अंदर में। तो चलिए चलिए Dream11 App के अंदर में। तो चलिए मैं जल्दी से ओपन कर लेता हूँ Dream11 App, फिर अंदर जाके आप लोग को बताता हूँ कि आप लोगों को कहाँ पे जाना है और क्या-क्या बदलाव किया गया उसके बारे में देखेंगे, समझेंगे। ओके, तो देखिए ये ओपन हो रहा है Dream11 App. देखिए जो ओपन हो चुका है फाइनली। आपको देखिए यहाँ पे जाना है, देखिए सकते हो यहाँ देखिए बैनर यहाँ पे स्क्रॉल होता है, ठीक है। आपको यहाँ पे आपको इसे स्क्रॉल करना है या फिर अपने से आ जाता है, लेकिन आपको मैनुअली करना पड़ेगा। देखिए देख सकते हो यहाँ पे आ चुका है। देखिए मैं इसी के बारे में बात कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। यहाँ देखिए बोलता है shield your captain and vice captain, देखिए Safety Shield बोलता है, आपको इसी में क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ आप क्लिक करते हैं, चलिए देखिए फिर से भाग जा रहा था, इसको लेकर आया। देखिए आपको इस प्रकार से इसे स्क्रॉल करना पड़ेगा या फिर अपने से आ जाता है, लेकिन जब नहीं आता है तो आप इसे स्क्रॉल कर सकते हो इस प्रकार से, ठीक है। और देखिए आपको ये वाला मिल जाएगा Safety Shield, इस ये वाला ऑप्शन आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। ओके, जैसे मैं क्लिक करता हूँ, देखिए क्लिक करने के बाद देखिए आपको इस प्रकार से नेक्स्ट पेज खुल जाता है। और यहाँ पे देखिए बड़ा सा लिखा हुआ है, सबसे ऊपर में देखिए लिखा हुआ है introducing safety shield only for mega contest. ये याद रखिए ये जो है Safety Shield है और ये केवल मात्र बोल सकते हो मेगा कॉन्टेस्ट, यानी कि बड़ा कॉन्टेस्ट के लिए अवेलेबल है। ओके, यह जो है स्मॉल कॉन्टेस्ट के लिए नहीं है या फिर हेड टू हेड कॉन्टेस्ट के लिए नहीं है, ये केवल मेगा कॉन्टेस्ट, बड़ा कॉन्टेस्ट यानी कि बड़ा प्राइज जहाँ पे बड़ा विनर लोग होता है, यानी कि जहाँ पे ज़्यादा लोग खेलते हैं और ज़्यादा प्राइज मिलता है उसे बोलते हैं मेगा कॉन्टेस्ट, आप लोग को पता होगा, ठीक है। तो मेगा कॉन्टेस्ट में ही केवल ये जो है Safety Shield फीचर्स आपको यहाँ पे आप इसे एक्टिव कर सकते हो। सिंपल सी बात है, समझ लीजिए, केवल यह मेगा कॉन्टेस्ट के लिए अवेलेबल होता है Safety Shield. ये तो समझ में आया। अब चलिए देखते हैं आगे क्या बोलता है। तो देखिए आगे में यहाँ पे लिखा हुआ है have you ever lost in a contest because you चूज़ ए कैप्टन और vice captain who did not perform. यहाँ पे बोल रहा है कि आप जो है हार जाते हो वह इसलिए क्योंकि आप जो है कैप्टन वाइस कैप्टन गलत चूज करते हो और वो लोग जो है बढ़िया परफॉर्म नहीं करते हैं, तो उस समय में यहाँ पे आपको Safety Shield काम करेगा, ये बोलना चाह रहा है, ठीक है। फिर नीचे देखिए बोलता है यहाँ पे, यहाँ बोल रहा है now you can shield your captain and vice captain and get twenty rupees cash bonus if they did not perform well and you loss. यहाँ बोल रहा है देखिए आप जो है कैप्टन वाइस कैप्टन को सील्ड कर सकते हो और वहाँ पे आप जो है बीस रुपया कैश बोनस जीत सकते हो। इसमें कंडीशन, दो कंडीशन यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे बोल रहा है कि आपका जो यहाँ पे कैप्टन और कैप्टन अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है और आप हार गए तो आपको यहाँ पे बीस रुपया मिलेगा। यस, ठीक है, इस प्रकार देखिए बोलता है। देखिए इस प्रकार से यहाँ पे ऑप्शन आता है, देखिए बोलता है Safety Shield, इस प्रकार से आपको ऑप्शन आएगा क्लिक करने के लिए, ठीक है। अब नीचे देखिए आगे क्या बोलता है, आगे बोलता है देख सकते हो how to shield your captain and vice captain. तो आप देखिए किस प्रकार से आपको यहाँ कैप्टन कैप्टन सील्ड करना है उसे बोलता है। आप कोई सा भी कॉन्टेस्ट खोलिएगा, ओके, कोई सा मैच खेलने वाली है मतलब होने वाली है, वहाँ देखिए आप क्लिक करिएगा तो देखिए यहाँ पे इस प्रकार से लिखा होगा shield your teams in the mega contest. देखिए इस प्रकार से आपको ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ क्लिक करना पड़ेगा, कोई सी मैच होने वाली है उसके लिए, ठीक है। इस प्रकार से आपको मिलेगा। अब देखिए आगे में क्या बोलते हैं उसे पहले समझते हैं। यहाँ देखिए पहला बोल रहा है कैप्टन यानी कि सी, सी मतलब कैप्टन होता है, कैप्टन शील्ड, ठीक है। इसके लिए देखिए दो रुपया लगेगा, आपको दो रुपया पे करना पड़ेगा, ओके। यहाँ देखिए बोलता है get twenty rupees cash bonus if your captain scores less than thirty total points and you loss. मतलब यहाँ देखिए बोलता है कि आप जो है बीस रुपया कैश बोनस पा सकते हो, पाओगे यदि आपका कैप्टन तीस पॉइंट से कम लाता है, ठीक है, और उसके बाद आपका टीम जो है हार जाता है, ओके। समझ में आया? यदि समझ में आया तो अच्छी बात है, और समझ में नहीं आया तो आगे देखिए क्या बोलता है, इसे और बेहतर तरीके से समझते हैं। यहाँ देखिए बोलता है नीचे में when your captain gets fifteen fantasy points the total points are thirty, fifteen into two. मतलब आपका कैप्टन जो है, आप जो टीम बनाए हो उसमें जो आपका जो कैप्टन है वो टोटल यहाँ पे पंद्रह पॉइंट्स लाता है कुछ भी करके, चाहे कैच करके यदि विकेट कीपर है या फिर बॉलर है कैच करके रन बना के या फिर विकेट लेके, कुछ भी करके वह जो है फैंटेसी पॉइंट पंद्रह से कम लाता है। कुछ भी करके आपका कैप्टन जो है पंद्रह पॉइंट से कम लाता है, यानी कि पंद्रह पॉइंट का आप जो है गुना करिए। यहाँ पे कैप्टन का पता होगा आप लोग को यहाँ पे मल्टीपल टू होता है, यानी कि दो गुना होता है, जितना पॉइंट लाता है उसका दो गुना होता है, आप लोग को पता है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे अप्लाई होता है। यहाँ पे कंडीशन बोल रहा है कि आपका कैप्टन जो है पंद्रह पॉइंट से कम लाता है, यस पंद्रह पॉइंट से कम लाता है, उसी कंडीशन में आपको यहाँ पे मिलने वाली है, और यदि आप हार जाते हो तो, ठीक है। पहला समझ में आया कैप्टन के बारे में। फिर आगे देखते हैं, देखिए आगे क्या बोलता है। यहाँ देखिए बोलता है वाइस कैप्टन के बारे में। वाइस कैप्टन यानी कि वीसी, वीसी मतलब होता है वाइस कैप्टन होता है। तो यहाँ पे वाइस कैप्टन शील्ड है, इसके लिए भी देखिए दो रुपये आपको पे करना पड़ेगा, ओके। फिर देखिए बोलता है get twenty rupees cash bonus if your Vice captain scores less than 22.5 total points and you lose. मतलब देखिए यहाँ बोलता है कि मतलब देखिए यहाँ पे बोलता है कि यदि आपका वाइस कैप्टन बाईस दशमलव पाँच पॉइंट से कम लाता है तो यहाँ पे आपको बीस रुपया मिलेगी, लेकिन यदि आप हारते हो तभी, ठीक है। फिर आगे देखिए समझते हैं बेहतर तरीके से। यहाँ देखिए बोलता है next, when your vice captain gets 15 fantasy points the total points are 22.5, 15 into 1.5। आप लोग पता होगा कि वाइस कैप्टन का जो है जो भी रियल पॉइंट लाता है उसमें गुना हो जाता है डेढ़, यस डेढ़ मल्टीप्लाई होता है। इस प्रकार से कैप्टन में आपका दो गुना होता है, लेकिन वाइस कैप्टन में डेढ़ गुना होता है, आप लोग पता होगा, ठीक है। तो उसी प्रकार से यदि वाइस कैप्टन आपका पंद्रह पॉइंट से कम लाता है तो आपको यहाँ पे कैश बोनस मिलने वाली है बीस रुपया, लेकिन यदि उसमें आप हारते हो तभी, ठीक है। ये समझ में आया, दोनों के बारे, कैप्टन के बारे में समझ में आ गया, वाइस कैप्टन के बारे में समझ में आ गया, ओके। अब चलिए देखते हैं कि बड़ा बदलाव क्या किया गया है, जिससे हम देखने के लिए आप आए हैं, आप इसे देखने के लिए आप आए हो और जानने के लिए आए हो, उसके बारे चलिए जानते हैं। तो देखिए ये बड़ा बदलाव इसमें क्या किया गया उसे यहाँ पे देखती है। तो देखिए यहाँ पे Dream11 का जो Safety Shield फीचर्स है उसमें क्या बड़ा बदलाव किया गया उसे देखते हैं। यहाँ देखिए बहुत बड़ा बदलाव किया गया है जो आप लोग पता पहले नहीं था होगा, जिसे आप यहाँ पे आज जानोगे, ओके। तो देखिए Safety Shield में यहाँ बड़ा बदलाव किया गया है। इसमें देखिए मैं पढ़ता हूँ, आप सुनिए, ठीक है। यहाँ क्या बोलता है, यहाँ बोल रहा है two rupees per shield will be deducted from your deposit balance when you obtained in for captain and vice captain shield. देखिए सिंपल सी बात यहाँ पे बोला जा रहा है कि यदि आप टीम बना दो उसमें कैप्टन चूज करते हो और वाइस कैप्टन चूज करते हो और वहाँ पे आप जो है Safety Shield फीचर्स को एक्टिव करते हो, जिस भी टीम के लिए आप जो है Safety Shield को एनेबल करते हो, एक्टिव करते हो, तो वहाँ पे आप लोग पता होगा, देखिए ऊपर दिया हुआ दो दो रुपया लगता है, कैप्टन वाइस कैप्टन दे सकते हो यहाँ पे, जो कि आप लोगों को पता है शुरू में भी। देखिए दो रुपया लगता है कैप्टन के लिए और वाइस कैप्टन के लिए दो रुपया लगता है, यानी कि दो दो प्लस यहाँ पे चार रुपये हो जाता है, ठीक है। तो चार रुपया जो है यहाँ पे बोल रहा है आपका जो डिपॉजिट करोगे, यस आप जो डिपॉजिट करते हो उसमें से वो जो है कटेगा, और चार रुपया जो है वो आपका ऐड होना चाहिए, डिपॉजिट पैसा होना चाहिए। आप जीते हो, आपका कैश बोनस है, वो सब यहाँ पे यूज़ नहीं होगा Safety Shield फीचर में। बस यहाँ पे मात्र एक ही ठो रास्ता है, एक ही ठो ऑप्शन है आपके पास कि जितना पैसा आप डिपॉजिट करते हो, यानी कि आपको डिपॉजिट करना ही है Safety Shield फीचर अप्लाई करने के लिए, एक्टिव करने के लिए। इतना समझ में आया? तो यही बड़ा बदलाव किया गया है Safety Shield, यानी कि Dream11 का जो Safety Shield फीचर्स है इसमें बड़ा बदलाव यही है। सिंपल सी बात यहाँ पे बोला जाए तो यही है बड़ा बदलाव कि आपका जो है Dream11 का जो Safety Shield है इसमें Safety Shield का जो फीचर्स है उसमें एक्टिव करने के लिए आपको चार रुपया लगेगी एक टीम के लिए, ठीक है। और चार रुपया जो है आपको पैसा डिपॉजिट होना चाहिए, आप जो विनिंग किए हो वो नहीं यहाँ पे यूज़ होगा, आपका जो कैश बोनस है वो भी यूज़ नहीं होगा। बस आप जो है डिपॉजिट किए हो अपने बैंक अकाउंट से या फिर कहीं से भी आप यहाँ पर ऐड किए हो अपने Dream11 App में, वही केवल यूज़ होगा। बस यही बात यहाँ पे बोला जा रहा है, यही बड़ा बदलाव किया गया है जो कि पहले ऐसा नहीं था। Dream11 ऐसा क्यों किया मुझे समझ में नहीं आया। ये फीचर्स तो अच्छा है बट जो बड़ा बदलाव किया गया है ये पैसा डिपॉजिट होना चाहिए, ये उतना अच्छा मुझे नहीं लगा। आप मुझे कमेंट करके बताना कि ये फीचर्स तो बढ़िया है लेकिन आप मुझे कमेंट करके बताना कि ये Safety Shield फीचर्स बढ़िया है कि नहीं है, मतलब आपको यह फीचर्स कैसा लगा और साथ ही साथ ये जो बड़ा बदलाव किया गया है और आपको यह बदलाव कैसे लगा ये भी मुझे बताना। ओके, अब चलिए देखते हैं नीचे में क्या बोलता है। जो लोग बढ़िया से नहीं जाने Safety Shield के बारे में, आगे देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ पे आप लोग समझा देता हूँ मैं, यहाँ जो लिखा है उसी के बारे में बताऊँगा, ठीक है। यहाँ देखिए बोलता है to receive the cash bonus all the below condition must be met. मतलब यहाँ पे देखिए बोलता है आपको कैश बोनस पाने के लिए Dream11 Safety Shield से तो आपको जो है ये कंडीशन आपको फॉलो करना होगा, ये बोल रहा है, ठीक है। यहाँ देखिए पहला कंडीशन बोलता है you have activate for your captain और vice captain in the mega contest. मतलब आपका जो Safety Shield एक्टिव होना चाहिए, आपका टीम में यह एक्टिव होना चाहिए, यानी कि Safety Shield फीचर जो है आपका टीम में एक्टिव होना चाहिए। और यदि आप मेगा कॉन्टेस्ट में ज्वाइन किए हो तभी होने वाला है ये एक्टिव। ओके, आप स्मॉल लीग में या फिर हेड टू हेड लीग में ज्वाइन किए हो तो आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाली Safety Shield फीचर्स। ये समझ में आया ना, केवल यह। फिर देखिए आगे बोलता है सेकंड कंडीशन, सेकंड बोलता है शील्ड कैप्टन और vice captain scores less than predefined fantasy points. मतलब यहाँ पे देखिए बोलता है जो पॉइंट्स बताया गया है पंद्रह पॉइंट्स दोनों कैप्टन और कैप्टन दोनों आपके टीम के कैप्टन और कैप्टन लाते हैं तो इस कंडीशन में आपको मिलेगी, अदरवाइज नहीं मिलेगी, ठीक है। फिर देखिए थर्ड में बोलता है you lose in the mega contest, और आपको यहाँ पे हारना भी है, यदि आप हारते हो तभी मिलेगी। फिर सेकंड में है कि आपका जो है कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों पंद्रह पॉइंट से कम लाएगा तभी आपको यहाँ पे मिलने वाली है कैश बोनस। फिर देखिए थर्ड में बोलता है आप यहाँ पे हार जाओगे तभी आपको मिलेगी, ये भी है। तो तीन कंडीशन है, समझ में आ गया। तो ये तीन कंडीशन है जिसे Safety Shield फॉलो करता है। यदि आप इन तीन कंडीशन को फॉलो करते हो तभी आपको मिलने वाली है कैश बोनस ट्वेंटी रुपीज़ कैप्टन के लिए और ट्वेंटी रुपीज़ वाइस कैप्टन के लिए। ओके, और उससे पहले आप लोग बताया कि Dream11 का जो Safety Shield फीचर्स है उसमें बड़ा बदलाव किया गया है, यानी कि आप जो है Dream11 Safety Shield active करते हो अपने टीम में मेगा कॉन्टेस्ट के लिए, तो वहाँ पे जो है जो चार रुपया लगेगा वो चार रुपया एडिंग मनी होना चाहिए। यदि आप डिपॉजिट किए हो, जो डिपॉजिट किए हो वही पैसा लगेगी, बाकी बात पैसे यहाँ पे यूज नहीं होगी। ये बात को समझ लीजिए, यही बड़ा बदलाव किया गया है। तो Dream11 का Safety Shield का जो बड़ा बदलाव किया गया है इसके बारे में आपको क्या राय है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि Dream11 Safety Shield kya hai और इसमें क्या बड़ा बदलाव किया गया है। यदि फिर भी अभी तक समझ में नहीं आया है Dream11 Safety Shield kya hai और क्या बड़ा बदलाव किया गया है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हो, मैं आपका कमेंट का जरूर रिप्लाई करूंगा। ओके, तो यदि जानकारी अच्छा लगा हो तो Video जरूर लाइक कर देना, और यदि आप नए हो मेरे चैनल में तो मेरे चैनल जरूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं इसी तरह के हेल्पफुल Video इस चैनल में हमेशा लाते रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ किसी नए Video में, तब तक के लिए जय जय, बाय बाय।